पनीर की सब्जियां सभी को बहुत पसंद आती हैं, लेकिन पनीर अंगारा का स्मोकी फ्लेवर बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। नमस्कार, मैं हूं NishaMadhulika. आज हम बनाएंगे पनीर अंगारा। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। पनीर अंगारा बनाने के लिए सबसे पहले मसाले तैयार करेंगे। मसालों में हमने चार टमाटर और ये एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरे मिर्च और एक ये लाल मिर्च। टमाटर को हम बड़े बड़े पीसेस में काट कर तैयार करेंगे। पहले हरी मिर्च को भी दो तीन टुकड़ों में काट देती हूँ और ये अदरक को भी थोड़ा सा मोटा मोटा काट देती हूँ। और अब इन्हें पकाने के लिए कढ़ाई गरम करते हैं। एक टेबलस्पून तेल डाल देंगे, गरम कर लेते हैं। तेल गरम हो गया, इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा और ये साबुत मसाले, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटे टुकड़े तेज़ पत्ते के, तीन हरी इलायची और तीन लौंग और सात काली मिर्च। हल्का सा भून लेंगे इन्हें। और ये एक लाल मिर्च। अब ये टमाटर, हरी मिर्च, अदरक और ये दो तीन टेबलस्पून काजू। इन्हें हम ढककर टमाटर के नरम होने तक पकाएंगे। फ्लेम धीमी रखेंगे। टमाटर पक चुके हैं, मसाला पूरा भुन चुका है, अच्छी खुशबू आ रही है और इसे पकने में लगे हैं दस मिनट। हम इसे थोड़ा ठंडा करेंगे और इसको पीस कर पेस्ट बनाएंगे। मसाले थोड़े ठंडे हो गए हैं, ये एकदम बारीक पेस्ट बना लिया हमने मसालों का। और अब हम बनाएंगे सब्जी। पैन गरम कर लेते हैं और इसमें डाल देंगे दो तीन टेबलस्पून तेल। तेल गरम हो गया है, इसमें डालेंगे हम चौथाई छोटी चम्मच जीरा। फ्लेम धीमी कर लेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और अब ये पेस्ट, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये देगी मिर्च है, इनका कलर सब्जी में बहुत अच्छा आता है। मिर्च आप अपनी पसंद के अनुसार थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये एक टेबलस्पून कसूरी मेथी, इसको थोड़ा क्रश करके डाल देते हैं। इसका फ्लेवर सब्जी में बहुत अच्छा आता है। फ्लेम मीडियम रखेंगे और मसाले को तब तक भूनेंगे जब तक कि मसाले से तेल ना अलग होने लगे।
और ये एक छोटी शिमला मिर्च हमने काट ली है, मसाले के साथ इसे भी भून लेते हैं। कैप्सिकम ऑप्शनल है। इधर हम सब्जी के लिए मसाला भूनते हैं और इधर हम कोयला जलाकर तैयार कर लेंगे। ये हमने लकड़ी का कोयला ले लिया। ऑन कर देते हैं गैस को। कोयले के ऊपर थोड़ा सा तेल डाल देते हैं। कोयले को हमें सुलगाना है। मसाले से तेल निकलने लगा है, मसाला भुन चुका है। हम इसमें डाल रहे हैं एक कप पानी। सब्जी को अपने हिसाब से थोड़ा सा गाढ़ा या थोड़ा सा पतला रखा जा सकता है। मिक्स कर लेते हैं अच्छे तरीके से। एक छोटी चम्मच नमक डाल देंगे और थोड़ा सा हरा धनिया। और अब ये पनीर के पीसेस मिला देते हैं। और ये हमने आधा कप ग्रेटेड पनीर लिया है, इसे भी हम इसी में मिलाएंगे। आप चाहे तो इसे छोड़ भी सकते हैं। सब्जी को ढककर पाँच मिनट धीमी आंच पर पकने देते हैं। सब्जी को चेक कर लेते हैं। सब्जी बनकर तैयार हो गई है। कितना अच्छा टेक्सचर और कितना अच्छा कलर आया है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें कोयले का धुआं लगाएंगे। तो थोड़ा सा बीच में जगह बना लेते हैं और ये एक कटोरी रख देते हैं। कोयला जो हमने सुलगाया है उसे हम इस कटोरी में डालेंगे। इसके ऊपर ये हींग डाल देते हैं और थोड़ा सा तेल डाल देते हैं और इसे ढक देते हैं। इसे हम दस मिनट तक ढके रहने देंगे। हींग के फ्लेवर के साथ स्मोक जाएगा, हमारी सब्जी को बहुत टेस्टी बना देगा। और गैस बंद कर देंगे। दस मिनट हो गए, सब्जी में अच्छा स्मोक आ गया है। इसे हम हटा देते हैं और अब सब्जी में डालेंगे एक टेबलस्पून बटर। बटर की जगह आप इसमें दो तीन टेबलस्पून क्रीम भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देते हैं। पनीर अंगारा सब्जी सर्व करने के लिए तैयार है। बहुत ही टेस्टी बनी है। इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया डालकर इसके गार्निश कर देते हैं और इसे चपाती, पराठे, नान या राइस किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। इतनी सब्जी परिवार के तीन चार सदस्यों के लिए पर्याप्त है। इसे बनाना बहुत आसान है, लेकिन कोयला जलाते समय थोड़ा ध्यान रख लें, वो थोड़ा टाइम लेता है जलने में। तो जब सब्जी बन रही है तभी उसे जलने के लिए रख दें और चिमटे से ध्यान रखते हुए उसे हैंडल करें। आप बहुत अच्छी सब्जी बनाकर तैयार करेंगे। तो आप ये सब्जी बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। और मुझे ये भी बताइए कि आपके लिए मुझे कौन सी नई रेसिपी बनानी है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।